नमस्कार, आप देख रहा हो jhalko jhunjhunu, मैं नंदिता आपके साथ। प्रदेश में बदमाशों का हौसला बुलंद होता जा रहा है। बदमाश बेखौफ मर्डर की वारदात ने अंजाम भी दे रिया है। perol पर बाहर आयो हिस्ट्रीशीटर पिता की हत्या का आरोपी की पत्नी ने गोली मार दी। घटना singhna thana क्षेत्र का खानपुर में बुधवार शाम ने घटित हुई। हिस्ट्रीशीटर महिला के घर में घुसर फायरिंग करी ही। गोली लागने वो महिला लहूलुहान मुहर पड़ी ही। बटे ही फायरिंग के बाद मौको देकर हिस्ट्रीशीटर फरार हो गयो। महिला ने अस्पताल ले गया, जठे इलाज के दौरान बिकी जान चली गई। महिला को जेठ देशराज घटना पर बतायो कि बुधवार शाम करीब छह बजे मैं गाया भैंसिया ने चारो डाल रही हो और मारा छोटा भाई vedprakash की पत्नी sanjna घर में काम कर रही है। इस दौरान थाना क्षेत्र को हिस्ट्रीशीटर umesh yadav खुद का एक साथी के साथ बारे घर में घुस गयो और sanjna ने गोली मार दी। फायरिंग की आवाज सुनकर मैं घर के भीतर पहुंचो तो बटे sanjna खून में लथपथ पड़ी ही और आरोपी खेत की तरफ भाग गयो। फिर मैं आस पड़ोस का लोगों की मदद हूँ गंभीर घायल sanjna ने एम्बुलेंस हूँ सिंघाना अस्पताल ले पहुंचो। हालत गंभीर होने के कारण डॉक्टर sanjna ने झुंझुनू का गवर्नमेंट बीडी के हॉस्पिटल रेफर कर दिया। इलाज के दौरान sanjna की मौत हुई। डॉक्टर लोकेश बताया कि महिला ने सामने सीने के नीचे गोली मारी गई है, कमर पर भी निशान बना हुआ है। सूचना पर थाना अधिकारी कैलाश चंद यादव मौका पर पहुंचा और घटना स्थल को मौको मुआयनो करियो। थानाधिकारी कैलाश चंद यादव बोलिया, आरोपी की तलाश करी जा रही है और बिन्हें पकड़ने के लिए जगह जगह नाकाबंदी करी गई है। वे जल्दी आरोपी हिस्ट्रीशीटर ने गिरफ्तार करने की बात भी बोली है। फिलहाल पुलिस sanjna के शव ने झुंझुनू का बीडी के अस्पताल की मोर्चरी में रखवा दिया है। आज पोस्टमार्टम के बाद शव परिजना ने सौंप दियो जाए। पुलिस मिली जानकारी के अनुसार umesh yadav singhna थाना क्षेत्र को हिस्ट्रीशीटर है। उमेश और sanjna का पति vedprakash के बीच रुपया ने लेकर विवाद चल रही हो। आरोप है कि 26 अक्टूबर 2021 ने सांतड़िया के पास खेता में बण्या फार्म हाउस पर vedprakash उमेश का पिता हरफूल सिंह की गोली मारकर हत्या कर दी ही। इस दौरान उमेश जयपुर central jail में बंद हो और जब उमेश पिता की अंत्येष्टि पर आयो हो तो पिता की हत्या को बदलो लेने की बात बोली ही। जयपुर central jail में बंद उमेश 20 दिन पहला ही perol पर बाहर आयो हो और काल मौको देखकर उमेश sanjna पर गोली चला दी। दूसरी तरफ sanjna देवी को पति vedprakash भी कोटपुतली जेल में बंद है। sanjna और vedprakash का तीन बेटा है, नरेश, रमेश और राकेश। नरेश और रमेश आर्मी में है, दोनों हिमाचल प्रदेश में तैनात हैं, तो राकेश गुरुग्राम में निजी कंपनी में काम कर रही है। रुपया के लिए vedprakash उमेश बीरा पिता को सायो छीन लियो तो बदला की भावना में उमेश vedprakash का बच्चा बारी माँ को आंचल छीन लियो, बीरो घर उजाड़ दियो। अब बदला की भावना न जाने कितना मासूम लोगों की जान और लई। अभी के लिए तो ही मामला से जुड़ी पूरी जानकारी आपने ग्राउंड रिपोर्ट में दिखावा। तब तक के लिए देखता रहिए jhalko jhunjhunu.